Hello guys, welcome to my channel Ram Technical Help. So guys, इस video के अंदर हम लोग जानने वाले हैं कि अगर आपको आपके लैपटॉप के अंदर कार्ड रीडर का ड्राइवर इंस्टॉल करना है और उसको download करना है, वो कहाँ से करना है, हम लोग इस video के अंदर Step-by-Step जानने वाले हैं। सो गाइज, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार आए हैं, प्लीज़ SUBSCRIBE my channel. ऐसी बहुत सारी वीडियोज आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, चाहे वो लैपटॉप, डेस्कटॉप, यूट्यूब या फिर किसी भी सॉफ्टवेयर में किसी भी टाइप का आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है तो गाइज आपको यहाँ पर हर टाइप का video मिल जाएगा। तो इस video के अंदर हम लोग जानने वाले हैं कि how to download card reader driver on Windows 10, Windows 11, Windows 7, किसी भी ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर आप यहाँ पर ये ड्राइवर इंस्टॉल कर सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले आपको करना क्या है, हम लोग जानेंगे कि जो हमारा लैपटॉप है वो कौन सी कंपनी का है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, स्टार्ट बटन पर आपको करना है राइट क्लिक और यहाँ पर जाना है आपको रन बटन के ऊपर। यहाँ पर आपको टाइप करना है एम एस इन्फो थर्टी टू, ठीक है, एम एस इन्फो थर्टी टू और ओके बटन पर कर देना है आपको क्लिक। यहाँ पर गाइज आपको दिख जाएगा कि जो आपका लैपटॉप है वो कौन सी कंपनी का है। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं आपका जो लैपटॉप है वो लेनोवो कंपनी का है। यहाँ पर आपको डेल हो सकता है, आपका एचपी हो सकता है या फिर कोई और भी आपका कंपनी का लैपटॉप हो सकता है। तो इसको कर दीजिए क्लोज। हम लोगों को पता लग गया है कि हमारा जो लैपटॉप है वो लेनोवो कंपनी का है। इसके बाद गाइज आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर टास्क बार पर राइट क्लिक करके टास्क मैनेजर के अंदर चले जाना है। यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको एक फाइल का ऑप्शन मिल जाएगा, इसको पर क्लिक करके आपको रन न्यू टास्क पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर गाइज आपको टाइप करना है सी एम डी और ये चेकबॉक्स जरूर चेक कर देना है आपको और ओके बटन पर कर दीजिए क्लिक। तो आपका कमांड लाइन यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अभी हम लोग क्या करेंगे, कमांड रन करेंगे ताकि जो हम लोगों को जो हमारा लैपटॉप है जो उसका सीरियल नंबर है वो हम लोगों को लगने वाला है यहाँ पर, क्योंकि जब तक आप यहाँ पर ये सीरियल नंबर नहीं फाइंड करोगे, मॉडल नंबर नहीं फाइंड करोगे, तो आप प्रॉपर ड्राइवर download नहीं कर सकते आपके लैपटॉप का। ठीक है, तो हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, कमांड रन करेंगे ये वाला W M I C BIOS get serial, uh, number. तो यहाँ पर इसको कॉपी कर लेंगे, ये डिस्क्रिप्शन में भी आपको दे दूंगा मैं, वहाँ से जाकर आप इसको रन कर सकते हैं। राइट क्लिक कर दीजिए तो आपका यहाँ पर ये कमांड आ जाएगी और एंटर कर देना है कीबोर्ड से। तो देखिए गाइज यहाँ पर आपका सीरियल नंबर है वो आ चुका है। ओके, अभी हम लोग क्या करेंगे, जो ये सीरियल नंबर की सहायता से ड्राइवर download करेंगे। तो कोई भी एक ब्राउज़र आपको ले लेना है, सर्च इंजन के अंदर आपको जाना है और यहाँ पर जो हम लोगों ने जो हमारा लैपटॉप था वो कौन सी कंपनी का था, लेनोवो का। तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे लेनोवो लैपटॉप ड्राइवर। आपका डेल का हो सकता है, एचपी का हो सकता है, ज-, जस्ट आपको लेनोवो की जगह एचपी लिखना है। तो देखिए यहाँ पर आपको ये वाले लिंक पर क्लिक करना है, ये सर्च करके ये वाले ड्राइवर पर क्लिक कर दीजिए। तो गाइज यहाँ पर आपका वेबसाइट ओपन हो जाएगा जिस कंपनी का आपका लैपटॉप है। अभी आपको जो सीरियल नंबर हम लोगों ने निकाला था यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जस्ट आपको कॉपी करना है इसको, ये वाला सीरियल नंबर जो हम लोगों ने अभी निकाला था, ये हम लोगों ने एच टी यहाँ पर कॉपी कर लिया था। यहाँ पर राइट क्लिक करके पेस्ट कर दीजिए इसको, तो आपका सीरियल नंबर यहाँ पर शो हो जाएगा और आपको करना है एरो बटन पर क्लिक। तो गाइस यहाँ पर आपका जो लैपटॉप है उसके ड्राइवर आपको दिख जाएंगे, जितने भी आपके लैपटॉप के अंदर ड्राइवर हैं। तो आप यहाँ पर मैनुअल अपडेट कर सकते हो। तो सेलेक्ट ड्राइवर पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर आपको फाइंड करना है आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है। तो हमारा Windows 10 है, तो हम लोग क्या करेंगे, Windows 10 सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर आपको कुछ भी चेंज नहीं करना है। यहाँ पर आपको कैमरा एंड कार्ड रीडर का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पर कर दीजिए क्लिक। तो गाइज यहाँ पर आपको क्या करना है, जो आपका कार्ड रीडर का जो ड्राइवर था वो download करना है। तो गाइज यहाँ पर ये आपका यहाँ डिटेल्स दिखा देगा और यहाँ पर आपका जो ड्राइवर है यहाँ पर आपको दिख जाएगा। तो आपको क्या करना है, download बटन पर कर देना है क्लिक। तो गाइस जैसे आप यहाँ पर download बटन पर क्लिक करते हो तो आपके सामने जो आपका कार्ड रीडर का ड्राइवर था वो download हो जाएगा। ये आपको कहाँ मिलेगा, ये मिलेगा आपको download फोल्डर के अंदर। इस पर राइट क्लिक करके आपको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर देना है। यहाँ पर आपको नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है, इसको एक्सेप्ट कर लीजिए और नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर दीजिए और इसको इंस्टॉल कर लेना है। तो गाइस यहाँ पर आपका कार्ड रीडर का ड्राइवर है वो properly इंस्टॉल्ड हो चुका है आपके लैपटॉप के अंदर। ठीक है, सो I hope आप समझ गए होंगे कि अगर आपको कार्ड रीडर का ड्राइवर आपके लैपटॉप के अंदर इंस्टॉल करना है वो कैसे करना है। अगर गाइज आपको ये मेरा वीडियो अच्छा हेल्पफुल लगा है और इससे आपका प्रॉब्लम ठीक हो गया तो please subscribe my channel, video को लाइक करना, शेयर करना, BELL ICON दबाना भूलेगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। Thank you so much.